अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, I hope आप सब ठीक होंगे। आज हम जो चैप्टर स्टार्ट कर रहे हैं वो है वेरिएशन, चैप्टर नंबर थ्री, ठीक है, पेज नंबर फोर्टी नाइन पे। सबसे पहले हम इस पे वेरिएशन के बारे में पढ़ेंगे। वेरिएशन के बारे में पढ़ने से पहले हम इसमें पढ़ेंगे रेशो, प्रोपोर्शन, वेरिएशन, और जो कि डायरेक्ट भी है और इन्वर्स भी है, इसके बारे में पढ़ेंगे हम। और सबसे पहले हम स्टार्ट करते हैं with the definition of ratio, ठीक है। रेशो क्या है? आपके पास रेशो रिलेशन होता है दो क्वांटिटीज़ के दरमियान में, ठीक है। जैसे कि यहाँ लिखा हुआ है दो क्वांटिटीज़ हैं आपके पास, उनके दरमियान में जो रिलेशन है वो आपके पास रेशो है। रेशो बेसिकली डेली लाइफ में भी आप ऐसे ही ले सकते हैं कि आप किसी दुकान पे गए, आपने टेन बनानाज लिए, उसमें से पाँच खा लिए या पाँच पाँच किसी को दे दिए, तो वो आपको, आप ऐसे लिखेंगे कि जो आपने खा लिए या जो आपने किसी को दे दिए वो आप ऊपर लिख देंगे और दूसरे आप नीचे लिख देंगे, यानी कि फाइव ओवर टेन, जैसे मैंने इधर लिखा है फाइव ओवर टेन, ये आपके पास होती है रेशो। होती ये ओवर में फ्रैक्शन ही है, लेकिन हम ओवर की बजाय यहाँ दो डॉट लगा देते हैं, उसको हम कहते हैं रेशो। जैसे कि मैंने यहाँ देखिए दो डॉट लगा के बताया हुआ है कि रेशो को हम रिप्रेजेंट करते हैं दो डॉट के साथ, ठीक है। इसके बाद है प्रोपोर्शन। प्रोपोर्शन रेशो ही होती है, लेकिन हम जब दो रेशोज़ को आपस में कंपेयर कर लेते हैं उसको हम बोलते हैं प्रोपोर्शन, ठीक है। एक एक्सप्रेशन है जो कि आपके पास दो रेशोज़ को इक्वल बनाता है या दो रेशोज़ का रिलेशन आपस में बनाता है, इक्विवेलेंट वाला, ठीक है। इसी तरह अब वही टेन टेन एप्पल थे या टेन बनाना थे जो कि मैंने दिए, लेकिन अब ऐसे किया कि एक दो फ़र्द के दरमियान में कंपैरिजन हो रहा था कि कौन खाता है या कौन लेता है, तो एक ने पाँच ले लिए, एक ने छः ले लिए, दोनों को जब मैं इक्वल रख दूँगी ये आपके पास क्या आ जाएगा, प्रोपोर्शन आ जाएगा, ठीक है। आपके पास रेशो हो गई, रेशो की डेफिनेशन होगी, प्रोपोर्शन होगी। प्रोपोर्शन रेशो ही है, लेकिन आपके पास जब दो रेशोज़ को हम कंपेयर कर देते हैं उसको प्रोपोर्शन कहते हैं। प्रोपोर्शन को लिखने का वे ऐसे होता है, इसको हम दो दो डॉट नहीं डबल डॉट के साथ रिप्रेजेंट करते हैं, डबल दो डॉट लगा के ना इसको रिप्रेजेंट कर देते हैं, इसको कहते हैं प्रोपोर्शन। प्रोपोर्शन में लिखने का एक हम कोई भी एक्सप्रेशन ले लेते हैं या लिखने के लिए कोई भी एक फॉर्म ले लेते हैं। सबसे पहले रेशो का देखेंगे। रेशो में आपके पास देखिए कोई भी मैंने एक नंबर ले लिया, ए ले लिया और एक आपने बी ले लिया, इन दोनों के दरमियान में मैं रेशो लगा रही हूँ ए रेशो बी। इसमें आपके पास पहला जो नंबर होता है इसको हम बोलते हैं एंटीसीडेंट और सेकंड वाले नंबर को हम कहते हैं कॉन्सिक्वेंट। ये आपके पास रेशो को लिखने का वे है, ठीक है। इसी तरह आपके पास प्रोपोर्शन को लिखने का वे है कि आपके पास एक नंबर आपने ए बी सी डी ले लिया, पहले आपने ए और बी के दरमियान में रेशो दी, सी और डी के दरमियान में रेशो ली, आप इन दोनों के दरमियान में प्रोपोर्शन फाइंड कर रहे हैं, ठीक है। इसको आप इस तरह लिखते हैं और आपने इस इसमें आप पहली और इसकी लास्ट वाली अमाउंट को आप कहते हैं एक्सट्रीम्स और सेकंड और थर्ड वाली अमाउंट को आप क्या कहते हैं मीन्स, ठीक है। प्रोपोर्शन और रेशो हो गया। रेशो का कोई यूनिट नहीं होता क्योंकि रेशो और रेशो का यूनिट कोई नहीं होता क्योंकि जब आप रेशियोज़ को कट करते हैं तो दोनों यूनिट सेम होते हैं और वो आपस में कट डाउन हो जाते हैं। जैसे कि हम क्वेश्चन करेंगे उसमें आपको समझ आ जाएगा, ठीक है। आपका चैप्टर था वेरिएशन, बुक पे पेज नंबर 49 पे आप इसको स्टार्ट करेंगे। सबसे पहले पेज नंबर 50 के ऊपर इसकी डेफिनेशन लिखी हुई है स्टार्ट पे रेशियो की, जो कि आप लर्न करेंगे। A relation between two quantities of the same kind with measured in same unit, जिनका यूनिट भी सेम होगा वो आपके पास रेशियो है। जिसमें मैंने अभी अभी आपको एग्जांपल दे दी है ए और बी की, उसने उसी फॉर्म को दोबारा लिखा है कि ए रेशियो बी, इसमें ए क्या है एंटीसीडेंट और बी क्या है कॉन्सिक्वेंट, ठीक है। ऑर्डर ऑफ ऑर्डर इंपॉर्टेंट है रेशियो का, ठीक है। रेशियो का ऑर्डर इंपॉर्टेंट है, यानी कि ए रेशियो बी लिख देंगे या बी रेशियो ए लिख देंगे तो दोनों में आपका चेंज आएगा, ठीक है। इसकी एक एग्जांपल लिखी हुई है कि एक हॉकी टीम थी जो कि मैच खेल रही है और पांच हार जाती है, चार जीत जाती है। उसको वो रेशो में बता रहा है कि कैसे है, चार जो जीत जाती है उसको उसने ऊपर लिख दिया और जो पांच टोटल हार जाती है मैच तो वो उसने नीचे लिख दिया। ये आपके पास रेशो हो गया, यानी कि हारने और जीतने के दरमियान में पोर्शन बना दिया, रेशो को डिटरमिन कर दिया। ये आपके पास रेशो है, ठीक है। उसके बाद आपने बुक पे इसकी डेफिनेशन करनी है रेशो की, यही मैंने आपको मार्क करवा दी है। जैसे डेफिनेशन रेशो की डेफिनेशन आपने ये ए आर रिलेशन से लेके ए ओवर बी तक करनी है, लेकिन इसके साथ ही जो एग्जांपल लिखी हुई है ये भी आपने इसके साथ करनी है, ठीक है। उसके बाद आप आ जाएंगे पेज नंबर 51 पे, जिस पे आपकी प्रोपोर्शन की डेफिनेशन लिखी हुई है। प्रोपोर्शन एक स्टेटमेंट होती है जो कि दो रेशो को इक्विवेलेंस, दो रेशो का इक्विवेलेंस रिलेशन बनाने के लिए इस्तेमाल होती है। A proportion is a statement which is expressed as an equivalence of two ratio. देखिए ये वाला एक्सप्रेशन मैंने आपको बना के बता दिया हुआ है, A ratio B is equal to C ratio D. Ratio equal भी लगा सकते हैं और प्रोपोर्शन भी लगा सकते हैं। देखिए उन्होंने दोनों साइन लगाए हुए हैं। इसकी आपने ये वाली डेफिनेशन प्रोपोर्शन से लेके और यहाँ तक लर्न कर देनी है, उसके साथ में एक्सट्रीम और मीन्स भी बता देने हैं, ठीक है। यहाँ तक आप इसकी डेफिनेशन को लर्न करेंगे। आपकी दो डेफिनेशन होगी, रेशो की और प्रोपोर्शन की। बुक पे आ जाएं आप, इसकी हम एक्सरसाइज करेंगे रेशो और प्रोपोर्शन के अकॉर्डिंग, हम इन दोनों की एक्सरसाइज के क्वेश्चन करेंगे। इसमें आप सबसे पहले स्मार्ट सिलेबस के अकॉर्डिंग इसको मार्क करेंगे तो एक्सरसाइज नंबर 3.1 का क्वेश्चन नंबर 1 का फोर पार्ट करेंगे, फिफ्थ पार्ट करेंगे, फोर्थ क्वेश्चन नंबर 4 करेंगे, क्वेश्चन नंबर 5 करेंगे, question number 7, question number 9 और क्वेश्चन नंबर 11 का 4 और फिफ्थ पार्ट करेंगे। जैसे कि आपको नज़र भी आ रहा है, मैंने उसको सर्कल कर दिया हुआ है, ठीक है। इसके बाद हम इसका question number exercise number 3.1 का पहला पार्ट आज हम करेंगे। इसमें क्या लिखा हुआ है कि रेशियोज़ को एक्सप्रेस करें, express the following as a ratio and a fraction into simplest form. इसका पहला क्वेश्चन आपका लिखा हुआ है 27 मिनट 30 सेकेंड्स और 1 आवर, ठीक है। आपने क्या करना है, ये आपके पास दिया हुआ है, डिफरेंट यूनिट देखें दिए हुए हैं, लेकिन हमारे पास यूनिट सेम होना चाहिए। हम इस क्वेश्चन को करेंगे, सबसे पहले हम इसके यूनिट सेम बनाएंगे, उसके बाद हम इसको सॉल्व करेंगे, ठीक है। तो आप इस क्वेश्चन को हम करते हैं, जैसे कि देखिए आपके पास क्या यूनिट है 20, आपके पास क्वेश्चन था एक्सरसाइज नंबर एक्सरसाइज नंबर थ्री पॉइंट वन का क्वेश्चन नंबर वन का फोर्थ पार्ट हम कर रहे हैं। इसका आपके पास दिया हुआ है twenty seven minute comma dot thirty second comma one hour, ठीक है, सही है। उसके बाद आप इसको सबसे पहले यूनिट सेम का बनाएंगे इसका, तो आपको पता है मिनट, सेकंड और आवर, इन सब का यूनिट सबसे छोटा वाला कौन सा है, सेकंड। तो आप इस सबको किस में कन्वर्ट करेंगे, सेकंड में। ट्वेंटी सेवन मिनट, आप एक मिनट में कितने सेकंड होते हैं, साठ, तो हम इसके साथ मल्टीप्लाई करवा देंगे। डॉट प्लस में चेंज हो जाता है, थर्टी ऐसे ही आ जाएगा और आपके पास ये सारा का सारा चेंज होके सेकंड में एक यूनिट कन्वर्ट हो गया। अभी मैं कॉमा ही लगा रही हूँ, इसके बाद हम इसको चेंज कर लेंगे। और किसके बराबर होता है, एक घंटे के अंदर साठ मिनट होते हैं और साठ मिनट के अंदर, एक मिनट के अंदर साठ सेकंड होते हैं। तो ये हमारे पास यूनिट और की बजाय सेकंड में चेंज हो गया। अब आपके पास आप मल्टीप्लाई करवा दें ट्वेंटी सेवन को और सिक्सटी को, तो वो आपके पास आ जाता है one six two zero plus thirty, यानी कि सोलह एक हज़ार छः सौ बीस कह सकते हैं या सोलह सौ बीस कह सकते हैं। सेकंड कॉमा आपके पास आ जाएगा छत्तीस सौ सेकंड। देखिए यूनिट दोनों के सेम हो गए, अब यूनिट सेम हो गया, अभी हम इस क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हैं, ठीक है। आप इसको पहले सबसे पहले प्लस कर दें, वो आपके पास आ जाएगा one six five zero second comma three six double zero second, ठीक है। अब आपने क्या करना है, इसको उसने बोला सिंपलेस्ट फॉर्म में रेशियो में कन्वर्ट कर लें या फ्रैक्शन में कन्वर्ट कर लें, हम फ्रैक्शन में कन्वर्ट कर लेते हैं। देखिए सेकंड सेम है ना, देखिए सेकंड और सेकंड यूनिट जब आपस में कैंसिल हो गए तो हमारे पास रेशो का कोई यूनिट आएगा, इसीलिए मैंने आपको पहले बता दिया था रेशो का कोई भी यूनिट नहीं होता क्योंकि वो आपस में कैंसिल आउट हो जाते हैं, ठीक है। वन सिक्स फाइव ज़ीरो ऊपर है और थ्री सिक्स डबल ज़ीरो नीचे है। आप इसको कट करेंगे, सबसे पहले आपको कट करना आता है, ज़ीरो को ज़ीरो से कट कर लें, फिर आगे इसको फाइव के टेबल से कट कर लें या कैलकुलेटर से डायरेक्ट कट करेंगे। कैलकुलेटर पे आप इन दोनों को लिखेंगे और ओवर का बटन होता है साथ में, उसको प्रेस करेंगे तो आपके पास आ जाएगा। इसको कट करके आपके पास आ जाता है इलेवन ओवर ट्वेंटी फोर, ठीक है। आप कट करके देखें यही आएगा। ये आपकी इसकी कौन सी फॉर्म आ गई है, फ्रैक्शन फॉर्म आ गई है। इसी तरह आपकी सेम वाली फ्रैक्शन की तरह ही आपकी रेशो में फॉर्म हम लिखेंगे तो आपको पता है ओवर किस में चेंज होता है, दो डॉट में। ये हमारे पास है रेशो, तो रेशो वाली फॉर्म इसकी क्या आ गई है, इलेवन रेशो ट्वेंटी फोर। ये आपके पास आंसर आ गया इसका। आपने इसको सिंपलेस्ट फॉर्म में टर्न कर दिया है, यानी कि इसको काट के छोटा सा बना दिया। बुक पे आपने इसी तरह इसका क्वेश्चन नंबर फिफ्थ दिया हुआ है जो कि आपने खुद घर से कर लिया है। इसका देखिए यूनिट, यूनिट सेम दिया हुआ है, दोनों डिग्रीज में दिए हुए हैं और डिग्रीज में आप इसको सॉल्व कर सकते हैं। आपने सिंपली क्या करना है, जिस तरह ये क्वेश्चन था सेम इसी तरह आपने ऊपर इस ऊपर और नीचे इसको लिखेंगे। जैसे कि ऊपर क्या है सेवेंटी फाइव और नीचे क्या है one two two twenty five, इन दोनों को आप डिवाइड करेंगे, काटेंगे और आप इसको सिंपलेस्ट फॉर्म में कन्वर्ट करके रेशियो में भी लिखेंगे और फ्रैक्शन में भी लिखेंगे, ठीक है। ये आपका होमवर्क है, ये आपने करके ला करना है।
ठीक है? कल आपने, आपका होमवर्क ये है कि आपने डेफिनेशन करनी है रेशो की, प्रोपोर्शन की और एक्सरसाइज नंबर थ्री पॉइंट वन का question number five question number one का फिफ्थ पार्ट करना है, ठीक है? स्टूडेंट इंशाल्लाह कल हम इसका नेक्स्ट पार्ट करेंगे। अल्लाह हाफिज़।